यह लो एंड विलकम नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है समसाद और आप देख रहे हैं आल सपोर्ट हिंदी में जी हाँ दोस्तों आज मैं फिर आप सभी के लिए लेकर आया हूँ एक बहुत ही मज़दार वीडियो जी हाँ दोस्तों इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आइडियम यानि इंटरनेट डाउनलोड मनेजर को लाइफटाइम के लिए एकदम फ्री टोटल फ्री में क्रैक कैसे किया जाजी हाँ दोस्तों आइडियम यानि इंटरनेट डाउनलोड मनेजर को हम फ्री में क्रैक करेंगे दोस्तों जैसा कि आप जानते ही होंगे कि आई वह काफी फ़ाश्ट होता है जी हां दोस्तों तो हम आज इसी को हम बताएंगे कि इसको क्रैक कैसे किया जाता है lifetime के लिए वह भी बिल्कुल फिरी दोस्तों इसको अगर market में कीमत देखा जाए तो लगभग 15-16 डॉलर है तो दोस्तों यह हमारे लिए और आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा होगी तो दोस्तों हम इसमें बताएंगे इस वीडियो में बताएंगे बिल्कुल फिरी और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगा आप लोग वहां से जाकर के डाउनलोड कर लिजिए गा दोस्तों तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं दोस्तों यह बताना चाहता हूं कि अगर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो सब्सक्राइब कर लिजिए और बिल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे सभी आने वाले लेटेस्ट की वीडियो सबसे जल्दी पहुंचे आप सभी तक और जो भाई सब्सक्राइब कर चुके हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों चलिए फिर हम चलते हैं वीडियो की तरफ तो दोस्तों अगर आपके कंप्यूटर या लेफ्ट आप में अगर कोई एंटी वायरस च हम अपने कंप्यूटर में दस मिनट के लिए एंटी वायरस को डिसेबल कर देते हैं दोस्तों और उसके बाद में हम इस सॉफ्टेयर को राइट क्लिक करके यहां पर एक्स्ट्राइट कर लेंगे एक्स्ट्राइट करने के बाद दोस्तों सॉरी दोस्तों यह यहीं पर पेस्ट हो गया है अब देखिए दोस्तों यहां पर हमारे एक्स्ट्राइट हो गया उसके बाद में यह आईडियम यह सॉफ्टेयर है इसको हम इस्टॉल करेंगे अपने कंप्यूटर में इस्टॉल तो यह हमारा कंप्यूटर में इस्टॉल हो गया दोस्तों दोस्तों principals को ओपन करके देखते हैं कि हमारा अभी है कि चल रहा है कि क्या है देखिए दोस्तों यह मांग रहा है कि यह भी एक्सपायर हो गया है और यह की मांग रहा है यानि इसका की तो दोस्तों हमें हम इसमें बताने वाले हैं फिरी इदम फिरी कि इसको कैसे हम क्राइक करें लाइफ टाइम के लिए दोस्तों तो सबसे पहले आप अपने पीसी में चले जाएगा वहां पर प्रोपर्टी चेक कर लीजिएगा दोस्तों अगर आपका अगर देखिए मेरा तो मेरा तो 64-bit का है तो मैं आपने हिसाब से अपने कंप्यूटर में चेक कर लिजिएगा यहां पर दो टूल्स हैं एक 32 और एक 64 तो दोस्तों मेरा 64-bit का आपरेटिंग सिस्टम चल रहा है तो मैं 64-8 का इसको हम इस्टॉल करेंगे दोस्तों इस्टॉल करने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा इंट क्रैक हो गया है यानि मतलब चालू हो गया है चलने लगा है तो दोस्तों यहां पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि वीडियो जो है यह हमारा क्रेक हो चुका है वो भी लाइफ टाइम के लिए दोस्तों तो कैसा वीडियो कैसी रही आपको कमेंट करके जरूर बताईएग दोस्तों धन्यवाद